हेलो एंड वेलकम बच्चों। तो आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं business mathematics and statistics. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ahsec बोर्ड की क्लास इलेवेंथ यानी कि एच एस फ़र्स्ट ईयर की business mathematics की syllabus 2024-25 के लिए। तो इस वीडियो में blueprint के साथ आप लोगों को syllabus बता दूंगा कि कौन से कौन से टॉपिक्स इस साल आप लोगों को करके जाने चाहिए, ठीक है। तो चलिए देर ना करते इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करो उससे पहले मैं बता दूं कि कोई भी डाउट हो, दिक्कत हो, कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करना, मैं जल्द से जल्द उसको सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। तो सबसे पहला ना हम लोगों को पता होना चाहिए तरीके से कि यहाँ पे हमारे दो ग्रुप्स हैं। सबसे पहले दो बुक्स यानी कि पहला तो हमारा business mathematics और दूसरा पार्ट है हमारा statistics वाला। तो पहले पार्ट से सिक्सटी मार्क्स है और दूसरे पार्ट से फोर्टी मार्क्स है। तो पहला पार्ट का हमारा पहला यूनिट है मैट्रिक सिस्टम, यहाँ से पंद्रह मार्क्स है। सेकेंड यूनिट हमारा मैचुरेशन है जिसमें से ट्वेंटी फिफ्टीन मार्क्स है। थर्ड यूनिट जहाँ से लॉस है इंडिसेस, यहाँ से ट्वेंटी मार्क्स है। फोर्थ यूनिट कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, यहाँ से हमारे टेन मार्क्स है। और ग्रुप बी का जो पहला यूनिट है यानी कि यूनिट फाइव मीनिंग एंड डेफिनेशन छः मार्क्स के हैं। इनके चैप्टर के अंदर यूनिट के अंदर क्या क्या है वो भी मैं बता दूंगा, बस वीडियो का आप लोग पूरा देखना। यूनिट सिक्स स्टैटिस्टिकल इन्वेस्टिगेशन, यहाँ से टेन मार्क्स है। Unit seven classification and tabulation of data, यहाँ से फिफ्टीन मार्क्स है। Unit eight diagrams and graphs, तो यहाँ से नाइन मार्क्स है। तो टोटल हो गए हमारे हंड्रेड मार्क्स। अब यूनिट के अंदर देखते हैं, जैसे कि हमारा पहला यूनिट था मैट्रिक्स सिस्टम, ठीक है। मैट्रिक्स सिस्टम में हमारा सबसे पहला तो है ratios and proportion, profit and losses, जिसमें simple with and with discount mixture भी आ जाएगा, फिफ्टीन मार्क्स से हो गया। नेक्स्ट यूनिट जो हमारा मैचुरेशन था, मैचुरेशन में से आप लोगों को क्या क्या करना है, मैचुरेशन ऑफ रेक्टिलिनियर फिगर, जैसे कि ट्रायंगल्स हो गया, क्वाड्रिलेटरल हो गया, पैरेललोग्राम हो गया, रोम्बस हो गया, स्क्वायर हो गया, ठीक है, रेक्टेंगल्स हो गया, ट्रेपेजियम, सर्कल्स, मैचुरेशन सॉलिड, जैसे कि आपका cuboid, cube, cylinder, cone, prism और स्फीयर, इन सबसे रिलेटेड क्वेश्चंस आप लोग को प्रैक्टिस करने चाहिए फिफ्टीन मार्क्स के लिए। फिर लॉस ऑफ इंडिसेस है थर्ड यूनिट, यहाँ पे आप लोगों को लॉस ऑफ इंडिसेस से logarithm, quadratic equations, real numbers, functions associated with problems, problems related हो गए आपको यहाँ पे ट्वेंटी मार्क्स का, तो वेटेज बहुत ज़्यादा है, अच्छे से प्रैक्टिस करना। यूनिट फोर हमारा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, यहाँ से आपको आएगा द आइडल, यहाँ से आपका आएगा idea of Cartesian coordinate, distance formula, section formula, है ना, फिर एरिया ऑफ ट्रायंगल्स, इस तरीके के चीज़ें आप लोगों को करना है। और पार्ट बी जो है हमारा यानी कि ग्रुप बी statistics forty marks का जो है यहाँ से, यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहला तो यूनिट जो है मीनिंग एंड डेफिनेशन, यहाँ से आपको meaning definition and meaning of data, scope, functions, limitation, तो ज़्यादातर जो है ना यहाँ पे आप लोगों को थ्योरी पार्ट ही मिल जाएगा। स्टैटिस्टिकल इन्वेस्टिगेशन सिक्स यूनिट, यहाँ से आप लोगों को ये सब सारे टॉपिक्स जो है ना कर लेना है, ठीक है। और सेवन्थ यूनिट से आप लोगों का भी यहाँ पे meaning, role, objectives, formation of blank table, tabulation and numerical data. Unit eight जो है हमारा ग्राफ, डायग्राम्स एंड ग्राफ्स, तो यहाँ से आप लोगों को bar diagrams, pie chart, histogram, ठीक है, फिर उसके बाद हो गया फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन, ओगिव, ये सब सारे जो है ना आप लोगों को कर लेना है। ओगिव्स में भी आपको टू टू टाइप जैसे कि लेस देन और मोर देन जो है ना ये सब आप लोगों को करना होगा, ठीक है।
तो यहाँ आई होप कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो जब इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक कमेंट शेयर भी कर ही दीजिए इस वीडियोस को, और हो सके तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके के क्लास इलेवंथ और ट्वेल्थ की इंपॉर्टेंट नोट्स, समरी और एक्सप्लेनेशन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो है ना मैं आपके लिए लाता रहूँगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then good bye.